नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। SPN9news में आपका स्वागत है। एक तरफ आम आदमी पार्टी की मुसीबतें जो हैं लगातार बढ़ती जा रही हैं। आम आदमी पार्टी से raghav chadha की ओर से दायर याचिका पर supreme court में सुनवाई के दौरान कोर्ट ने attorney general of raghav chadha के वकील से लिखित दलीलें जमा करने की, जमा करने को कहा है। इस मामले की सुनवाई के दौरान अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इस मामले में कोर्ट हस्तक्षेप नहीं कर सकता क्योंकि ये पार्लियामेंट का अधिकार क्षेत्र में आता है। वहीं raghav chadha के वकील राकेश द्विवेदी ने कहा कि 60 दिन तक अगर हाउस में नहीं गए तो सीट खाली घोषित हो जा सकती है। ऐसे में कैसे अनिश्चित काल तक सस्पेंड किया जा सकता है। अब इस मामले पर शुक्रवार को अगली सुनवाई होगी। इस मामले की सुनवाई के दौरान supreme court ने कहा कि हम विशेष अधिकार हनन के विस्तृत विषय या विशेष अधिकार कमेटी के अधिकार क्षेत्र में दखल नहीं देंगे। कोर्ट के सामने जो विचार का मसला है वो अनिश्चित काल तक राज्यसभा से raghav chadha का निलंबन है। raghav chadha ने राज्यसभा से अपने निलंबन को चुनौती दी है। अगस्त में raghav chadha को निलंबित किया गया था। राघव की तरफ से दलीलें दी गई हैं कि उनके खिलाफ विशेष अधिकार हनन का मामला नहीं बनता। अगर मामला बनता भी है तो नियम 256 के तहत उन्हें सिर्फ उसी सत्र तक के लिए निलंबित किया जा सकता था। आपको बता दें कि यह मामला अभी संसद की विशेष अधिकार कमेटी के पास है। मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने 16 अक्टूबर को चड्ढा की याचिका पर राज्यसभा सचिवालय से जवाब मांगा था। शीर्ष अदालत ने इस मुद्दे पर फैसला सुनाने के लिए अटॉर्नी जनरल ऑफ वेंकटरमनी से भी सहायता मांगी थी। पीठ ने चड्ढा का प्रतिनिधित्व कर रहे वरिष्ठ वकील राकेश द्विवेदी और वकील शदान फरासत की दलीलों पर ध्यान दिया था कि निलंबन उस विशेष सत्र से आगे नहीं बढ़ाया जा सकता जिसके दौरान सदस्य को निलंबित करने का निर्णय लिया गया था। शीर्ष अदालत ने द्विवेदी की दलीलों पर भी ध्यान दिया था कि मामला एक महत्वपूर्ण राष्ट्रीय मुद्दा उठाता है और निर्णय के लिए 7 मुद्दों पर गौर किया। चड्ढा को विशेष अधिकार समिति की रिपोर्ट लंबित कर रहने तक नियमों के घोर उल्लंघन, कदाचार, उद्दंड रवैया और अवमाननापूर्ण आचरण के लिए मानसून सत्र के आखिरी दिन निलंबित कर दिया गया था। इस रिपोर्ट को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहिए spn9news। धन्यवाद।